नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा, स्वागत है आपका इट इज़ नेहा में। हम कर रहे हैं एनटीटी के प्रिपरेशन, जिसके रिगार्डिंग मैं बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर चुकी हूं। लेकिन जो आज अपना टॉपिक है तो ये है बाल्यावस्था की विशेषताएं। इसके रिगार्डिंग भी मैंने वीडियो बना दिया है, लेकिन फिर भी ये थोड़ा जो डिटेल में वीडियो है, तो इससे आपको जो पूरी जो कॉन्सेप्ट है इसका कि विशेषताओं क्या क्या हो सकती है, तो ये क्लियर हो जाएगा। जो भी इम्पोर्टेंट है वो मैंने क्लियर कर दी है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर आप लाइक करें, क्योंकि लाइक करने से जो है मुझे मोटिवेशन मिलती है ताकि मैं आपकी और हेल्प कर पाऊँ। और रही बात मॉक टेस्ट की, तो जैसा कि आपके जो पहले के जो मैंने कमेंट देखे तो जो आप लोग बोल रहे हैं कि मैम थोड़ा बड़ा वीडियो बनाओ, तो मतलब बड़ा मॉक टेस्ट, तो अभी जो आपका मॉक टेस्ट पे काम चल रहा है, मैं भी मॉक टेस्ट बना रही हूँ, तो आज अपलोड हो जाएगा, ठीक है, शाम तक। तो पहले मैं बता दूँ कि ये जो मेरा एक ही चैनल है इट इज़ नेहा नाम से, और अगर आपको कोई दूसरे चैनल दिखते हैं जहाँ पे मेरा सेम वीडियो दिखता है तो उसको रिपोर्ट करें, क्योंकि मैं किसी दूसरे चैनल पे नहीं हूँ और ना ही मैं किसी को अपने जो वीडियोज़ दे रही हूँ। सो आप इसका ज़रूर ध्यान रखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज है बाल्यावस्था की विशेषताएँ। तो ये एक इंडिविजुअली एक टॉपिक दे रखा है इसके अंदर ही कि बाल्यावस्था की विशेषताएं, शैशवावस्था की विशेषताएं आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो पहले देख लेते हैं कि बाल्यावस्था की जो एज होती है वो क्या है। तो या तो पाँच से पाँच से ग्यारह वर्ष, ठीक है, या फिर छः से बारह वर्ष, ठीक है। तो आप ऐसा कंफ्यूज मत होने हो जाइएगा कि मैम कौन सी माने, तो ये बेस्ड होती है आपके जो ऑप्शंस आएंगे जो भी एग्ज़ाम में, या तो वो आएगा पाँच से ग्यारह, ठीक है, या फिर पाँच से बारह, या फिर छः से ग्यारह, या छः से बारह, ठीक है। तो जो ऑप्शन आएगा उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। और इसका कोई इतना क्लियर भी नहीं है कि एग्जैक्ट यही बता दिया गया है, तो आप ध्यान रखें, या तो पाँच से छः और ग्यारह से बारह तक। फर्स्ट है बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहा है। जो बाल्यावस्था जो होती है वो एक अनोखा काल है, लेकिन ये भी अपन जान लें कि ये किसने कहा है। जो कोल एंड ब्रूस है, ठीक है, इन्होंने जीवन को, बाल्यावस्था के जीवन को अनोखा काल कहा है। तो ये एक विशेषता भी हो गई और एक क्या हो गई, परिभाषा भी हो गई। तो आप उसको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो कॉलगेट होता है वो और ब्रूस है उसको ब्रश याद रख सकते हैं। जैसे कि अपन जो आ, मतलब पेस्ट करते हैं, कॉलगेट करते हैं, तो एक अनोखी सी फीलिंग आती है। तो इन्होंने जो क्या कहा है, बाल्यावस्था को अनोखा काल कहा है। तो आप ये परिभाषा भी याद रखिए, क्योंकि परिभाषा भी पूछी जा सकती है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, शैशवावस्था के बाद बाल्यावस्था का प्रारंभ हो जाता है। पहले शैशवावस्था होती है, फिर उसके बाद बाल्यावस्था का प्रारंभ हो जाता है। जैसे कि जीरो से पाँच वर्ष या जीरो से छः वर्ष का शैशवावस्था का काल होता है, ठीक है। तो अगर आपको शैशवावस्था के बारे में भी आपने जो वीडियो पहले नहीं देखा है तो मैं इसके लिए भी और जो वीडियो है डिटेल वाला तो वो भी पढ़ा दूंगी, ठीक है।
नेक्स्ट है, इस अवस्था में बालक में अनेक प्रकार के परिवर्तन होते हैं ऑफ कोर्स होते हैं। बच्चा जो है थोड़ा अच्छे से बोलना सीख जाता है, बाहर खेलने जाने लग जाता है, ठीक है, अपनी जो मांगे है वो पूरी करवाने लग जाता है कि मेरे को ये ला के दो, उसको अगर ड्रेस नहीं दिलाई तो वो लड़ाई झगड़ा भी करना स्टार्ट कर देता है। तो उसमें बहुत सारे चेंजेस आते हैं, वो मतलब उसमें नई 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 चीज़ें सीखने पे आ, सीखने पे लगा ही रहता है, ठीक है। तो शैशवावस्था में तो ऐसा होता नहीं है कि कोई छोटा बच्चा है वो इतना लड़ाई कर रहा हो, तो वैसा नहीं है। या फिर कोई इतना ही है, चार या पाँच साल का बच्चा है वो बाहर जा रहा है खेलने के लिए, तो वो भी नहीं है। तो बहुत सारे जो चेंजेस है वो इस अवस्था में आ, आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, बालक का शरीर और उसका मन दोनों विकसित दशा में होते हैं। तो उसके शरीर में तो विकास होता ही है, ठीक है, लेकिन उसके मन में भी विकास होता है, उसके कई विचार भी आने लग जाते हैं, ठीक है, दूसरों के बारे में कैसा अच्छा सोचेगा, बुरा सोचेगा, किसी से लड़ाई वाली, तो ये सब भावनाएँ उसमें जो शरीर और मन दोनों का विकसित दशा में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, समूह दल टोली की आयु। तो ये क्या है, बच्चा जो है ग्रुप में रहना स्टार्ट कर देता है, उसके फ्रेंड्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं। क्या आपने कभी देखा है कि छोटा बच्चा वो दो तीन चार साल का और उसके तीन चार फ्रेंड उसके साथ चल रहे हो? ऐसा नहीं है। जब बच्चा बाल्यावस्था में होता है, ठीक है, छः पाँच या छः से ऊपर का होता है, सात या आठ साल का, तो बच्चा तो उसके फ्रेंड्स ज़्यादा होते हैं, वो टोली में या फिर ग्रुप में ज़्यादा खेलते हैं, ठीक है। तो ये आप ये आप ध्यान रखें। और सबसे पहली बात है कि जो ये खेल की आयु है, इस टाइम में बच्चा जो है खेलता है। नेक्स्ट है, मूर्त चिंतन की अवस्था है, इसमें जो बच्चा है तो जैसे मूर्त चिंतन किस प्रकार के, एक होता है मूर्त और एक होता है अमूर्त, ठीक है। मूर्त वो चीज़ें होती है जो उसके सामने है, उनको छू सकता है, पकड़ सकता है, देख सकता है, ठीक है। और अमूर्त जो होती है एब्स्ट्रैक्ट, अमूर्त को क्या बोलेंगे, एब्स्ट्रैक्ट, और मूर्त को क्या बोलेंगे, कॉन्क्रीट, ठीक है। जैसे अगर बच्चा है उसको सौरमंडल के बारे में अगर बताते हैं कि बताओ, उसने देखा ही नहीं ऐसे कि ये मार्स है, ये जुपिटर है, तो उन चीज़ों को समझाने के लिए बच्चों को ऐसी जगह ले जाना पड़ेगा जहाँ पे क्या है कि उनका मिनिएचर चीज़ें रखी हुई हो कि ये वाला सन है, फिर दूसरी वाले जैसे उनको जो मरकरी है, इनके छोटे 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 जो उनके रूप है, जैसे एरोप्लेन का छोटा रूप है जो अपन देख सकते हैं, जो खिलौनों में आता है, तो बच्चे को अगर वो दिखाते हैं तो ज़्यादा समझ पाते हैं। मूर्त का मतलब जैसे अगर बॉल है, अगर बोल देंगे बच्चों को देखी नहीं है बॉल, बता देंगे आपको बॉल से खेलना है, बच्चों को पता ही नहीं कि बॉल क्या होती है। जब अपन दिखाएंगे उनके सामने, ये देखो ये गोल गोल है, ये देखो इसको ऐसे खेलेंगे, तब बच्चा समझेगा कि मूर्त का मतलब है कि बच्चों को कुछ दिखाकर और बच्चे जो है कुछ देखकर सीखे, हाथ में लेके सीखे, या उसके साथ कुछ ना कुछ एक क्रिएटिविटी करके सीखे, एक्टिविटी करके सीखे, तो वो मूर्त चीज़ें होती है। उनमें अमूर्त का विकास नहीं होता है कि वो कि कोई चीज़ सामने है ही नहीं, देखी नहीं और उसको की कल्पना कर ले, ठीक है। तो आप ये बात ध्यान रखें, अगर इस एज में अगर बच्चों को सिखाया जाता है कुछ भी, तो सबसे पहले उन चीज़ों को उनके बारे में नॉलेज दी जाती है, वो दिखाया जाता है कि बेटा ऐसा ऐसा चीज़ होती है। अगर कोई बच्चा है उसने अगर गाय नहीं देखी तो गाय का मिनिएचर दिखाएंगे या फिर गाय को गाय के पास ले जाके दिखाएंगे, तभी वो समझ पाएगा कि ये गाय है, ठीक है। तो ये होता है मूर्त चिंतन।
इसी अवस्था में सामाजिकता का विकास होता है। जैसे कि मैंने पहले बताया कि इस एज में बच्चा जो बाहर निकलने लग जाता है, उसके फ्रेंड्स बनने लग जाते हैं, तो ये ही क्या है, एक सामाजिकता का विकास होने लग जाता है। वो ज़्यादा जो सबके टच में आने लग जाता है, जैसे मम्मी को, मम्मी के पास भी चला जाता है, पापा के पास भी, अपने का, काका, चाचा, नानी सबसे ऐसे घुल मिल के रहता है, ठीक है। और जो उसकी भाषा का विकास भी हो जाता है। नेक्स्ट है, नए कौशल और सुविधाओं के विकास की वृद्धि में स्वर्णिम काल है। अगर बच्चे को कुछ नया नया सिखाया जाता है, जैसे देखा होगा कि किसी के जो बच्चा है उसके पिताजी अगर फार्मर है तो वो जो बच्चा है उनकी हेल्प करवाने के लिए मतलब आगे ही रहता है, लो पापा मैं ये कर दूँ, ये ये मैं कर दूँ, ये ले आऊँ, वो ले आऊँ, तो ऐसा करके बच्चा ना आगे आगे की चीज़ें सीख जाता है, ठीक है। अगर किसी की मम्मी टीचर है तो फिर वो बच्चा बोलेगा लाओ मम्मी मैं चेक कर दूँ, ये कर दूँ, आपका ये काम कर दूँ, तो बच्चा है इसी टाइम से कुछ ना कुछ अपने जो स्किल्स है वो सीखने लग जाता है, ठीक है। और जो आ, किसी प्रकार की भी चीज़ है, जैसे उसको कुछ आ, कुछ भी सीख रहा है वो, जैसे ड्राइंग बनाना सीख रहा है, अगर उसको अच्छे से उस टाइम प्रिपेयर कराया जाता है कि बच्चों ऐसे करो, तो उनके जो क्या है वो उस चीज़ में डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा आगे जो वृद्धि करने लग जाती है। तो इस चीज़ का ये स्वर्णिम काल है। अगर बच्चे को बचपन में ही कुछ सिखाया नहीं गया तो क्या वो युवा अवस्था में जाके अगर उसको सिखाएंगे तो क्या वो प्रॉपर बन जाएगा? ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। तो कुछ भी नया चीज़ सिखाने का जो एज होता है कि बच्चे को अगर ये सिखाएंगे तो अच्छे से सीख पाएगा, तो ये होता है। जैसे बताते हैं ना, जैसे अगर बच्चे को पहले से सिखाते हैं तो क्या पता आज हो जाता सक्सेस, या फिर उसको आने लग जाता। जैसे कि अपन जो है बार बार खड़ी कक्का जो भी A B C D alphabet जो भी सिखाते हैं वो इसी एज में सिखाते हैं। क्या हो सकता है कि ट्वेल्थ क्लास में सिखाएंगे तो फिर वो पढ़ेगा कैसे? तो ये चीज़ें होती है। नेक्स्ट है, इस अवस्था में निरुद्देश्य भ्रमण की प्रवृत्ति पाई जाती है। देखा होगा कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो मोस्टली घर पे मिलते ही नहीं है, बाहर घूमते रहते हैं। तो उनको क्या है, बस घूमना, खेलना, किधर न किधर जाना, अपने फ्रेंड्स के घर जा रहे हैं, कभी कहाँ जा रहे हैं, तो वो उसमें बिना वो किसी ऐसे कोई पर्पज़ नहीं होता उनका, कोई कहीं घूमने का, बस हाँ बस चले गए बाहर ऐसे। नेक्स्ट है, रोस ने इसे मिथ्या या छद्म परिपक्वता का काल कहा है। मिथ्या मतलब झूठी परिपक्वता। जब बच्चे इस एज में होते हैं तो वो सोचते हैं मैं तो बहुत बड़ा हो गया, मेरे तो अलग ही ख्याल है, ये भी मैं भी मैं जो सोच रहा हूँ वो भी सभी सोच रहे हैं। तो जैसे कि मैंने <clears throat> पियाजे का जब करवाया था तब बच्चे जो बताते हैं कि ये मेरा जो कि ये मेरा आइडिया है, या फिर मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि जैसे सूरज चल रहा है तो बच्चे बच्चे बोलते हैं नहीं सूरज मेरे साथ क्यों चल रहा है, ये उनके खुद के थॉट होते हैं और वो सोचते हैं कि हाँ रियल में यही है। उनको ये लगता है कि हाँ जो ये हो रहा है तो वही मेरे अकॉर्डिंग ही हो रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। तो उनमें क्या है कि झूठी ये होती है कि हाँ मैं मैच्योर हो गया हूँ, मैं कहीं भी जा सकता हूँ। उनको जब मना करते हैं कि बेटा बाहर मत जाओ तो मैं मैं तो जाऊँगा, मैं क्यों रुकूँ, तो इस टाइप से होता है कि बच्चे जो समझते हैं कि बाहर जाने से क्या हो जाएगा, पापा भी तो जा रहे हैं, मम्मी भी तो जा रही है, मेरे बड़े भैया भी तो जा रहे हैं, तो मैं क्यों नहीं जा सकता। तो इस टाइप की क्या है वो एक मैच्योरिटी आने लग जाती है अपने आप में कि हाँ मैं भी ये कर सकता हूँ काम।
और कई बार जैसे कोई मम्मी जैसे रोटी बना रही हो तो बच्चे बोलेंगे ना लाओ मैं भी बना दूँ, क्योंकि मैं भी बना सकता हूँ, ठीक है, अब मैंने आपको देखा है, तो इस टाइप से। वैसे इतना भी कोई हार्ड नहीं है, आप समझ सकते हैं। किल पैट्रिक ने बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समाजीकरण की अवस्था में कहा है, ठीक है। तो इन्होंने जो इनकी जो समाजीकरण की अवस्था बताई है कि ये ना तो पूर्ण रूप से समाजीकृत हो पाते हैं और ना ही आधे रूप से, ठीक है। तो उसमें प्रतिद्वंद बना रहता है समाजीकरण के अंदर। प्रतिद्वंद जैसे कि जैसे इनके खुद के अलग थॉट्स होते हैं, जबकि जो उनके मम्मी पापा हैं उनके अलग थॉट्स होते हैं कि बच्चा जो है ये गलत कर रहा है, लेकिन बच्चा समझता है कि नहीं मैं सही कर रहा हूँ। बच्चा चाहता है कि मैं सारे दिन खेलूँ, लेकिन माँ बाप सोचते हैं कि नहीं सारा दिन नहीं खेले। तो ये क्या है कि वो बच्चा सामाजिकृत भी हो रहा है, उसको खेलने में भी इंटरेस्ट है, लेकिन उसका दूसरों की बात मानने में इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया बाल्यावस्था को प्रतिद्वंदात्मक समा-, समाजीकरण की अवस्था का है। तो आप ये याद रखें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, सीधा आपको पूछ लिया जाएगा कि ये किसने कहा है। जब आपको दे रखा है कि विशेषताएं बताएं तो विशेषता के अंदर ही ये परिभाषाएं दी गई है। तो आप इसको कैसे याद रखें, जैसे किल पैट्रिक आप किल लीजिए, ठीक है, किल ले लिया तो कील को आप कील समझ लीजिए, कील वो होती है ना जो ठोकते हैं अपन दीवार में, ठीक है। अगर कील जो अपने ठीक से नहीं पकड़ी है और अगर उसके हथौड़ी के दिए जा रहे हैं तो अगर वो उसमें द्वंद्व तो पैदा हो गई, ठीक है, तो क्या है ठीक से अंदर नहीं जाएगी। तो आप समझ जाना, क्योंकि प्रतिद्वंद्वात्मक तो लिखा हुआ आएगा ही आपके उसमें, तो आप समझ जाना कि जो प्रतिद्वंद्वात्मक का जो शब्द है वो कील पैट्रिक से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब नेक्स्ट है स्ट्रेंग। स्ट्रेंग भी एक मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने क्या बताया, इनके अनुसार बताया कि शायद ही ऐसा खेल हो जिसे 10 वर्ष के बालक नहीं खेलते हो, ठीक है। तो उसको भी आप ऐसे याद रख सकते हो कि जैसे एक टीवी में ऐड आता है ना टैंक का, कि शायद ही कोई 10 वर्ष का बच्चा हो जिसने टैंग नहीं पिया हो, जो ऑरेंज फ्लेवर लेमन फ्लेवर का आता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। जो कॉल एंड ब्रुश का जो है वो मैंने पहले समझा ही दिया है कि आप कॉल को कॉलगेट समझिए, ब्रुश जो है उसको ब्रश समझिए, ताकि जो है जैसे ही अपन कॉलगेट करेंगे तो अपन को क्या है एक अनोखी फीलिंग आई, जो क्या है बाल्यावस्था को क्या कहा है, जीवन का अनोखा काल कहा है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा वीडियो, ठीक है। अगर फिर भी अगर कुछ क्वेरी रह जाती है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि मैम आपने ये फिर से बताएं या फिर कोई, तो मैं आपका ज़रूर रिप्लाई करूँगी, ठीक है। तो कैसा लगा है वीडियो ज़रूर बताएं, और आपका जो मॉक टेस्ट है वो आज आ जाएगा शाम तक, तो आप उसके लिए चिंता ना करें, ठीक है। तो अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए, और लाइक ज़रूर करें, लाइक जो है मुझे मोटिवेट करता है ताकि मैं आपके लिए ये वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा बनाऊँ, ठीक है। शेयर ज़रूर करें। So thank you for watching my videos, और आपके कमेंट्स ज़रूर दें मुझे।